हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल इन्फोग और्विन्ट जोब्स पर तो दोस्तों आज का जो वीडियो है यह आपका है ELP के उपर बड़ी अपडेट है दोस्तों बहुत ही आपकी इंपोर्टेंट नियूज है अगर आप ELP के डिपार्टमेंट में हो अभी हो गई है कहीं न कहीं आपका ज्यादा जो प्रमोशन होने वाला था आराम की नोगरी में वह दोस्तों अब साइट थोड़ा मुस्किल हो जाता है आपका रास्ता मतलब इतना जल्दी नहीं मिल पाएगा जितना जल्दी आप सोच रहे हो तो उस न्यूज पर मैं आपको बताऊंगा कि पूरी इंपोर्टेंट न्यूज वो क्या है दोस्तों तो अगर आप चैनल के पर पहली बार विजिट करें तो च के अंदर आपका लिखा गया साब साब आने वालों दिनों में रेल्वे में चीफ लोको इंस्पेक्टर पद दोस्तों चीफ लोको इंस्पेक्टर पद आप मानते होगी बहुत ही आपका लोको पाइलिट के अंदर लगभग आपका हाइस पद है वो आपका चीफ लोको इं कितने गुना हो गए आप देख सकते हो साथ से आठ खुन आपका हो गया दोस्तों यह अक्ष्पिरेंस जो कि एक लोको पाइलेट के पूरे जिवनकाल में बहुत ही कम मात्रा में आपका संभव हो पाएगा पहले दोस्तों 75,000 वाले सभी फोम अपलाई कर देते थे तो इसमें आग क्या है इंस्पेक्टर का चैन किया जाएगा रेलवे बोर्ड ने आदेश जारी कर अपने पूर्वे के इमो में संसोधन कर दिया गया है जिससे आने वाले दिनों में जो लोको पाइलेट वास्तवी ग्रूप से ट्रेनों का संचालन करते हैं वे CLI के पदों के लिए पात्र होंगे दरसर रेलवे में लंबे समय से लोको पाइलेट की CLI के लिए पात्र होते थे जिसके कारण कम उमर वाले लोको पाइलेट किसी परकाद जुगाड कर CLI की परिक्षिया पास कर लेते थे जिसके कारण अनुभवी लोको पाइलेट को वे ट्रेन संचालन के इसके अलावत जो लोको पाइलेट दस साल तक वास्थी ग्रूप से ट्रेन का समसाल कर चुके हैं वे भी सी एलाई की परिक्सा में बैठ सकते हैं से इसके अदर आपका दो पैटन कर दिये गए है एक तो पांच लाघ किलोमेटर आपको ट्रेन चलानी है और एक दोस्तों आपका ग्याई कर आपका एकूरो सायरी आपको बर्क पैढ़ता चलो जाएगे तो आप 45,000 km आपकी गाड़ी चल जाएगी मतलब आप 5 साल में चल गई तो आप 5 साल के बाद में आप अग्जाम देखर CLI बन जाओगे चीफ लोको इंस्ट्रेक्टर बन जाओगे तो दोस्तो जो अनभोगी आपके experience ओल्डर है वो आपके वंचीत रह जाते हैं आपके इस पद्जे तो इसलिए रेल्वे ने एक कदम उठाया दोस्तो तो उमीद करता हूं जानकारी helpful थी चोटी जरूँती दोस्तो एक चोटी शी शेयर करें और चेलने को सब्सक्राइब करें बैल आइगन को प्रेस कर लें धन्यवाद दोस्तो जय हिंद जय भारत